दोस्तों, कॉम्पैक्ट एसयूवी सेगमेंट में Hyundai Creta का दबदबा है और ये सेगमेंट में बादशाहत कायम किए हुए है, लेकिन इसकी बादशाहत को Kia Seltos से कड़ी टक्कर मिल रही है। दोस्तों, बीते अक्टूबर महीने के बिक्री आंकड़ों पर नजर डालें तो Hyundai Creta और Seltos के बीच कांटे का मुकाबला रहा है। हालांकि सालाना आधार पर ग्रोथ के मामले में Seltos ने Creta को पीछे छोड़ दिया। दोस्तों, इसका बड़ा कारण ये हो सकता है कि हाल ही में Kia ने Seltos का फेसलिफ्ट वर्जन लॉन्च किया है और उन तमाम फीचर्स को देने की कोशिश की है जिनकी लोग मौजूदा समय में डिमांड कर रहे हैं। दोस्तों, वहीं Hyundai Creta का फेसलिफ्ट वर्जन भी अभी पेंडिंग है, जिसकी वजह से वर्तमान में क्रेटा के मुकाबले Seltos ज़्यादा एडवांस नजर आने लगी है। दोस्तों, अक्टूबर 2023 महीने में Hyundai Creta की 13,077 यूनिट्स बिकी है। सालाना आधार पर इसकी बिक्री में 10% की बढ़ोतरी हुई है, क्योंकि अक्टूबर 2022 में क्रेटा की 11,880 यूनिट्स बिकी थी और वहीं दूसरी ओर अक्टूबर 2023 में Kia Seltos की 12,362 यूनिट बिकी। दोस्तों, इसकी बिक्री की सालाना आधार पर 26% की पॉजिटिव ग्रोथ हुई, क्योंकि अक्टूबर 2022 में इसकी 9,777 यूनिट्स बिकी थी। दोस्तों, हम आप सभी की जानकारी के लिए बता दें कि इसकी कीमत 10,90,000 रुपये से 20,30,000 रुपये होती है, जो कि एक्स शोरूम प्राइस है। दोस्तों, इसमें इंटीग्रेटेड डिस्प्ले सेटअप है, जिसमें 10.25 इंच डिजिटल ड्राइवर डिस्प्ले है और 10.25 इंच टचस्क्रीन इंफोटेनमेंट डिस्प्ले है। दोस्तों, इसमें dual zone climate control, panoramic sunroof, advance driver assistance system यानी कि अडास और 360 डिग्री कैमरा जैसे बहुत सारे फीचर्स है और इसमें 15 सेफ्टी फीचर्स स्टैंडर्ड दिए गए हैं, जिसमें 6 एयरबैग्स भी शामिल है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि क्रेटा में 1498 CC petrol top model engine है और जबकि Seltos में 1497 CC petrol top model engine है। और जहां तक माइलेज की बात करें तो क्रेटा का माइलेज 18 किलोमीटर प्रति लीटर है, जो कि डीजल वाले टॉप मॉडल में मिलती है, और Seltos का माइलेज 20.7 किलोमीटर प्रति लीटर है, जो कि डीजल मॉडल है। तो दोस्तों, हमारे आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर ले। तो दोस्तों, जल्दी मिलते हैं हमारे नए वीडियो में।